जयपुर में Manasarovar में बड़ी कार्रवाई की जा रही है। JDA की ओर से 250 से ज्यादा अवैध दुकान, मकान आदि अतिक्रमण को तोड़ा जा रहा है। इसके लिए सुबह 10 बजे से ही JDA की ओर से कार्रवाई शुरू कर दी गई थी। इसके लिए सरकार की ओर से पहले से ही प्लान तैयार कर लिया गया था, जिसे अंजाम दिया जा रहा है। JDA की कार्रवाई के दौरान मौके पर भारी पुलिस जाब्ता तैनात है। मौके पर बुलडोजर गरज रहे हैं। एक के बाद एक अवैध निर्माण को ढहाया जा रहा है। मौके पर जेसीबी की सहायता से अवैध निर्माण को तोड़ा जा रहा है। JDA की कार्रवाई को देखकर मौके पर लोगों में हड़कंप मच गया, लेकिन जिन लोगों ने अवैध निर्माण कर रखा था उन्हें JDA की ओर से पहले से ही नोटिस दे दिया गया था। इसके बाद डिमार्केशन के आधार पर बड़ी कार्रवाई की जा रही है। JDA अधिकारियों ने बताया कि न्यू सांगानेर रोड Manasarovar से वंदे भारत रोड यानी कि चोपड़ा फार्म हाउस होते हुए जा रही इस सड़क का मास्टर प्लान में 100 फीट चौड़ाई प्रस्तावित है। न्यू सांगानेर रोड से शुरुआती 300 मीटर पर बड़ी संख्या में निर्माण है, जिसके कारण यहाँ कई जगह सड़क 60 फीट तक की रह गई है। इसे देखते हुए JDA अब इस रोड को चौड़ा करने का काम किया जा रहा है। इसका नोटिस सबसे पहले लोगों को दे दिया गया था। दरअसल JDA ने कोर्ट के आदेश के बाद प्रभावितों को धारा बहत्तर का नोटिस जारी करके खुद के स्तर पर 17 जून तक निर्माण हटाने का समय दिया है। JDA के पृथ्वीराज नगर जोन दक्षिण से नोटिस के मुताबिक 17 जून तक अगर कोई प्रभावित निर्माण नहीं हटाया जाता है, इसके बाद JDA प्रशासन अपने स्तर पर कार्रवाई करके निर्माण हटाएगा। इसके तहत अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई लगातार की जा रही है। ज्यादातर भवन की बाउंड्री और कुछ पुराने दुकानें वहां पर नजर आ रही हैं। JDA की ओर से अतिक्रमण तोड़े जाने को लेकर डिमार्केशन किया गया है। इनमें अधिकांश तौर पर जो अतिक्रमण दिख रहा है वह ज्यादातर भवनों की बाउंड्री है। इसके अलावा कुछ निर्माण कोठीनुमा जबकि कुछ पर कच्चे निर्माण है। इसके अलावा कुछ दुकानें भी आ रही हैं जो पुरानी है। जिस जगह जिस जगह बुलडोजर चल रहा है वहां पर इसके अलावा कुछ निर्माण कोठीनुमा है जबकि कुछ पर कच्चे निर्माण है। इसके अलावा कुछ दुकानें भी आ रही है जो पुरानी है।